इस भागदौड़ भरी जिंदगी में हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी को ही भूल बैठते हैं। सोना, जागना, उठना, बैठना, खाना पीना, एक तरीके से सब अस्त व्यस्त ही हो जाता है। और अगर आप अल्कोहलिक और डायबिटिक हैं तो खराब दिनचर्या आपके लिए सबसे ज्यादा घातक है। इसी को लेकर delhi में एक सर्वे किया गया, जिसमें खराब दिनचर्या और ज्यादा शराब का सेवन करने वालों में तीन में से एक लीवर की समस्या से जूझता मिला। दो हज़ार अठारह से दो हज़ार उन्नीस के बीच Institute of Liver and Biliary Science ने छियालीस साल के बीच के पुरुष और महिलाओं को शामिल किया। इस सर्वे में सबसे ज्यादा लीवर फाइब्रोसिस के मरीज पाए गए। लीवर फाइब्रोसिस लीवर के स्कार्स में घाव होने को कहा जाता है, जो कि आगे चलकर एक गंभीर बीमारी में तब्दील हो जाता है। लगातार अनहेल्दी खाने और ज्यादा शराब के सेवन से लीवर सिरोसिस हो जाता है, जो एक गंभीर बीमारी है, जिसका आखिरी इलाज सिर्फ लीवर ट्रांसप्लांट ही है। क्या होता है लीवर सिरोसिस? लीवर सिरोसिस की बीमारी में सख्त स्कार टिश्यू लीवर में मौजूद अच्छे टिश्यू की जगह ले लेता है। जब जब लीवर को नुकसान पहुंचता है तब ये खुद को दुरुस्त करने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से स्कार टिश्यू बनने लगते हैं, जो अच्छे लीवर टिश्यूज की जगह लेकर लीवर को सख्त बना देता है। क्या असर पड़ता है? लीवर फाइब्रोसिस शरीर के फंक्शन को तो बिगाड़ता ही है, बल्कि अंगों को पुनर्जीवित करने की क्षमता को खराब करता है। फाइब्रोसिस से लीवर में घाव हो जाते हैं, जिसकी वजह से लीवर में होने वाला खून का प्रवाह कम होने लगता है, या कहें कि खत्म हो जाता है, जिससे लीवर में मौजूद अच्छे सेल्स खत्म हो जाते हैं और लीवर की समस्या बढ़ने लगती है। चलिए अब आपको सर्वे के आंकड़े बताते हैं। सर्वे के अनुसार चौदह फीसदी में से एक व्यक्ति लीवर फाइब्रोसिस और तीन फीसदी लोग सिरोसिस से ग्रसित पाए गए, जो ज्यादातर ज्यादा शराब के सेवन करते थे। सात हजार छह सौ चौबीस लोग सर्वे में शामिल, चौवालीस फीसदी महिलाएं, छप्पन फीसदी पुरुष। इनमें से पैंतीस प्रतिशत लोगों में फाइब्रोसिस की शुरुआत, चौदह दशमलव एक प्रतिशत लोगों में फाइब्रोसिस की समस्या, तीन दशमलव पाँच फीसदी लोगों में सिरोसिस की बीमारी। इनमें से आठ सौ चार लोग वो थे जो ज्यादा शराब का सेवन कर रहे थे। सर्वे के आंकड़ों के अनुसार पैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत लोगों में लीवर फाइब्रोसिस की शुरुआत, बीस दशमलव चार प्रतिशत लोगों में लीवर फाइब्रोसिस से ग्रसित, छह दशमलव दो प्रतिशत लोग सिरोसिस से ग्रसित।
छह हज़ार सात सौ एक शराब का सेवन नहीं करने वाले लोग, पैंतीस दशमलव चार फीसदी लोगों में लीवर फाइब्रोसिस के लक्षण, तेरह दशमलव दो फीसदी लोगों में लीवर फाइब्रोसिस की परेशानी, तीन प्रतिशत लोगों में सिरोसिस की संभावना। इस बीमारी से इलाज: हेल्दी फूड का सेवन, दिनचर्या में बदलाव, शराब का सेवन कम, उचित दवाइयों का समय पर सेवन। अगर व्यक्ति को सही समय पर सही इलाज नहीं मिला तो लीवर फाइब्रोसिस की समस्या शरीर में एक गंभीर बीमारी का रूप ले लेगी। डॉक्टर्स का कहना है कि लीवर सिरोसिस होने के बाद लीवर के स्कार टिश्यू पूरी तरह से काम नहीं कर पाते हैं और ऐसी स्थिति में व्यक्ति को कैंसर जैसी गंभीर बीमारी हो जाती है। इस बीमारी का आखिरी इलाज लीवर ट्रांसप्लांट होता है, क्योंकि इसमें बड़े पैमाने पर लीवर की कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं और उनकी जगह फाइबर तंतु ले लेते हैं। इसी वजह से लीवर की बनावट भी असामान्य हो जाती है। वहीं फाइब्रोसिस में लीवर पर सूजन आने की वजह से हेपेटाइटिस ए और बी हो जाता है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए News nasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ News nasha.